मोमेंटम कंजर्व करा दिया। नेक्स्ट देखो, खुद लगाओ, देखो वीडियो पॉज करो, खुद सॉल्व करो। देखो ये भी एक रॉकेट वाला ही सवाल है, ठीक है। इसमें क्या है कि एक रॉकेट है, देखो रॉकेट वाला बहुत सवाल आया है यार, और ये बहुत बार पूछा जाता है मेरे भाई। एक रॉकेट है, अब ये जो रॉकेट है इसरो का, नासा का, ठीक है, बहुत सारे रॉकेट फेल हो जाते हैं, कोई बात नहीं, फिर भी लोग ट्राई करते रहते हैं, अरबों अरबों का प्रोजेक्ट होता है और पल भर में जीरो हो जाता है, ठीक है। तो in rocket fuel burn at a rate of 1, fuel burn करता है dm upon dt दिया हुआ है, 1 मीटर 1 kg पर सेकेंड। इसीलिए हमें कभी किसी चीज़ का अफसोस नहीं करना चाहिए। सोचो इतने अरबों रुपए लगाते हैं लोग और स्पेस में भेजते हैं, और जाते ही कभी रास्ते में ही आग लग जाता है, कभी कुछ हो जाता है, ठीक है, और सारा का सारा जो मेहनत है कई सालों का पल भर में जीरो हो जाता है। तो हमें हमेशा ज़िंदगी में पेशेंस रखना चाहिए। The fuel is ejected from the rocket with velocity, fuel बाहर आ रही है तो फ्यूल कितने से बाहर आ रही है, वो ऐसा दिया हुआ है 60 मीटर पर सेकेंड से फ्यूल बाहर आ रही है, ठीक है। This exert a force on the rocket. अब हमको पता है कि फ्यूल बाहर आ रही है तो फ्यूल एक फोर्स लगाती है ऊपर की डायरेक्शन में, फ्यूल एक फोर्स लगाती है रॉकेट पे ऊपर की, वही फोर्स हमें निकालना है। तो वो फोर्स कितना होता है, ठीक है, उसका डायरेक्ट हम लोग के पास फार्मूला है, that is thrust force is equal to V dm upon dt, dm upon dt। अब जो फोर्स है वो डायरेक्ट हम निकाल सकते हैं, और force is equal to dm upon dt, इसको डायरेक्ट लगा सकते हो, बहुत आसान है, एक लाइन का सवाल है। तो वेलोसिटी भी 600 और मास 1 kg, एक मिनट यार, 60 किलोमीटर है, 60 किलोमीटर है, तो 60 किलोमीटर है तो kilometre per second, 60 into 10 की पावर 3 मीटर पर सेकेंड, 10 की पावर 3 मीटर पर सेकेंड, तो 60 वो 1000 से मल्टीप्लाई कर दिए, इसका मतलब ये हुआ 6 और 4 टाइम्स 0 न्यूटन, इतना फोर्स लगाएगी, जो कि बहुत ही ज़्यादा फोर्स है रॉकेट के, 60,000 न्यूटन फोर्स लगेगा रॉकेट को ऊपर जाने के लिए। क्लियर है। ये गैस जो बाहर आएगी, ठीक है, वो एक वेरिएबल मास का एग्जाम्पल है, और वेरिएबल मास में जो फोर्स लगाते हैं हम, ठीक है, वो मोमेंटम और MB, ठीक है, वो इतना आता है V dm upon dt, कई बार यूज हुआ है।